नमस्कार नमस्कार आज पंडिया परिवार की चैत्रे सुद्ध चवदस के दिन दियाडी माता है तो सभी पंडिया परिवार के बाई बंदों को दियाडी कैसे बनाते हैं इसके विशय में सुचतार्थ करता हूं आसा है कि आप सब यह जानकर धन्यता को प्राफ दहूंगे सबसे पहले सफेदा लेते हैं और जिस दिवाल पे आप दियाडी माता को स्तापना करना चाहते हैं वहां सफेदे से उस जगह को चोड़स में सफेद करते हैं माति देखे और वह स्तान पवित्र हो गया है सफेद रंग से ऐसेशा सफेद दे से उसे पोत देते हैं सांसी해야 कि अधिकी आप ड़िएर के लिए उससे सूखने बनाते हो इसके बाद आप एक कासा की कासा की न हो तो पित्तल की एक डीस ले और उसके अंदर कृपिया स्वच सिंदूर निकाले यह आप देख सकते हैं यहां सिंदूर है जो कि आप सभी मंगलवार और सनिवार के दिन भगवान बजरंग पे चड़ाते होंगे तो सबको मालूम है यहां अक्रू के अध्यान रखे किसी वो कंकू का उपयोग नहीं करना है क्यूंकि जब भी हम दियारी माता बनाते हैं तो क इसके लिए सुध देशी घृण गाई का गी ही उसके लिए सुध देशी गाय का गी उपयोग करें और देखी अब मैं कैसे मिस्रण करता हूं मैं गाय का गी लेने जा रहा हूं तो इसके लिए अब सुध। देशी गाई का गीले जो आप देख सकते हैं वीडियो में और गाई के गी को दीरे दीरे थोड़ी-थोड़ी मात्र में उसके अंदर डाले ताकि अगर आप तोड़ी जल्द बाजी करोगी तो गी ज्यादा हो जाएगा तो सिंदूर ज्यादा गीली हो जाएगी सुद्ध गाई का गी जी इसके अबाव में आप अगर गी न हो तो उसके अबाव में आप दूसरा गी भी ले सकते हैं लेकिन हो सके तो सुद्ध गाई का गी लीजी ताकि माता जी की स्तापना अच्छी तरह से हो सके फिर उसको दीरे दीरे ऐसे मिस्रण कीजी मिस्रण करते स हमाई हाथ का प्रयोग कम करें क्योंकि अपने हाथ के अलावा ऐसे तीली है कुछ चमची है चलू देखे यहां पर सिंदोर और गी का मिस्त्रम तैयार हो गया है और उसके लिए तिलक करने के लिए पात्रव सिंदूर लगाने के लिए तुली दिया सिलाई की और उसके आगे रूल रूई लगा के वो पात्रव देखे आप माता जी किस्ता आपना कैसे करते हैं आज हमारे पंडिया परिवार की 14 के दिन दियारी माता की पूजा करते हैं तो सबसे पहले मंदिर बनाते हैं तो मंदिर आप कितनी भी कैसे भी मंदिर बना स सकते यह था सकती उसके अंदर 14 से तो चैत्रसुद 14 की 14 छोटी-छोटी सी तिलक लगाते हैं कि अगर अगर कि अगर कि अगर कि कि चलो देखिए सभी बंदुजन यहां पर हमें ऐसे तिलक करके आप मंदिर बना सकते इसमें नो ग्यारा चौदा कितनी भी आप टिकी लगा के तिलक बना सकते हैं ऐसा मंदिर बनाएंगे तो अच्छा लगेगा इस तरह चौदा से इसलिए चौदा सका चंद्रमा बनाया है जो कि माता जी को हमें इसा प्रकास देता रहेगा और इस तरफ सुर्य भगवान को भी स्तापना की है और यहां माता जी की दजह का लहरा रही है यह सब काम हमने हाथ से ही बनाया है किसे के साथ पैंटिंग वगेरे स्तापना करिए माता जी का मन में नाम स्मरण करते हुए मंत्रों चाइर करते हुए मंत्रों कि दजह के साथ शडाओं जाप करते रही हो सके तो पांच बार साथ नो बार 11 बार इसका जाप करते करते हैं आप माता जी की स्थापना करें अम्भूर्वास्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वा प्रचो दयार जी की सापना हो रही है मन में मंत्रो चार चालू है गायत्री मंत्र भी चालू है ओम पूर्ण जाइ माता दी जाइ माता दी यहां पर यह से माता जी की त्विशूल बन गई यानि माता जी की स्तापना हो गई मंत्रो चाल के साथ स्तापना हुई है माता जी भी रात्ती है यह कोई पेंटिंग का कलर नहीं है सिंदूर है गी इसे बना सिंदूर और इसके द्वारा माता जी की स्तापना करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर माता जी की स्तापना के साथ यहां पर दो तिका करते हैं यहां माता जी के आखे भी बनाएंगी यहां हमने माताजी की स्तापना कर दी है दी विधान के साथ और उसके बाद अब माताजी की स्तापना होगी तो यहां अब आज 14 है चैत्रसुद 14 तो 14 से इसाब से यहां 14 टिकी लगाएंगे मैं महत्वा इसका है कि 14 की दी आड़ी हो तो 14 लगाते हैं 9 की हो तो 9 लगाते हैं कि आड़ी है कि अब आड़ी है कि अब इसकी है इसलिए हमने 14 एक दो तीन चार पांक छे साथ आड़ नो जस ग्यारा बारा तेरा चौदा टिकी लगा कर माताजी की स्ताफना की है वह आप सब देख सकते हैं मंदिर में और यहां पर एक तरफ हम दिखेंगे सूब एक तरफ सूबलाब ऐसा भी लिखेंगे अगे इसा दिखा हुआ आप देख सकते हैं इस सूबलाब ऐसा हुआ देख सकते हैं इस तो पर हमने दियारी माता की स्तापना कर दी है मंदिर बना दिया है और यहां लिख दिया है कि चाइतरसुज चौदस या कि खोई भी पूजा अर्चना करें दर्सन करने आए तो उख्aching को अनों पड़े कि इस धियारी चाय थासुजज चौदस के दिन है और ऐसे ही आप मंदिर बना सकते हैं माता जिरिस्तापना कर सकते हैं इनकी पुझा पाट भी कर सकते हैं, और पुझा बनाना चाहें, तो जहां इस मंदीद में भी बना सकते हैं, और न चाहें तो इतना ही कापी है, इसके बाद यह जो सिंदूर बचा है, उसका गर के मुख्य द्वार में गनपती बनाएं, और उनकी सून राइट साइड यानि क दाएं साइड रखें, वेद में अच्छे गौंग की लापसी, गी से बनाई हुई लापसी, उसमें गूर डालें, सक्कर का उपयोग न करें, सक्के हो तो, और उसका निवेद करें, और माताजी को प्रसंद करके उनके आसिरवात ले, ताकि आप पहयं कर बिमार या अभी जैसे कोरोना वाइरस चल रहा है, उससे भी बस सकें, और हिंदु संस्कूरती को आगे बढ़ा सकें, चलो दोस्तों, आसा रखता हूं कि आप सबको आज दियारी माता की स्तापना की बारे में महाईतगार करके मुझे अनन्द प्राप्त हुआ और आप भी जान कर धन्यों ह